जैशी रादे कृष्णा साथ हूँ, मैं वी कृष्णा ज्यान साहरा चैनल में आपका स्वाकत करती हूँ, कैसे हैं आप, आपके अच्छे स्वास्त और सुखा जिवन की मंगल कामना करती हूँ, आपके रुपने इस्तेवों को कोटी कोटी नमन करते वे, बड़ों को पड़ जनक रूप से इसके परिनाम देखने के लिए मिलते हैं, तो आपको इन 16 दिनों में यह दिया व्रत करते हैं, तो किन्य मों का पालन करना चाहिए, नहीं करते हैं, तो किन्य मों का पालन करना चाहिए, क्या भूग लगाना चाहिए, कैसे व्रत का पारन करना चाहिए, समस्त सोला दिवस्य व्रत है या पूजा है इसके नियम बहुत खास तो नहीं है लेकिन हाँ इतने सरूर है कि आप करेंगी तो आपको अर्चा रजने ग्रूप से परिनाम मिलेंगे क्योंकि रहसे महीं पूजा है इसको करने से मातालक्षम की अटूट कृपा बरस्ती है और आपके तो आप इने तीन दिन कर सकती है पहले दिन आठवे दिन और सोलवे दिन राइट इस वरत में क्या खाएं क्या ना खाएं इस वरत में अन नहीं खाया जाता है इस वरत में आप दूद ले सकते हैं फल ले सकते हैं मिठाई ले सकते हैं और अगर आप शारी डिप से अक्षम तो आप एक समय फलहार भी कर सकता है, चंद्रमा को अर्ग दिया जाता है, अगर आप ये व्रत 16 दिन कर रही है, तो भी ये ही नियम पालन करेंगे, अगर आप 3 दिन कर रही है, तो भी ये नियम पालन करेंगे, और अगर आप 1 दिन, 3 दिन, 16 दिन नहीं कर रही है, पहले दिन या फिर सोलवे दिन कर रहे हैं तो भी ये नियम पालन करेंगे और अगर पहले दिन आप से चुट गया शारीरिक कष्ट के कारण या किसी भी वज़े से तो फिर आप इसमें सोलवे दिन यानी 6 अक्टूबर को जिस दिन इसका पारण है उस दिन विद्धी विदान से कर लें हो सके ब्रह्ममरोत में आप पूझा कर ये वैसे मैं ने इसमें कलश स्थापना का विशेश महत्वे जो आपको वीडियो में पूरा का पूरा देखने के लिए मिलगा पूरी विद्धी मिलेगी अगर आप कलश स्थापना करते हैं कलश में माता लक्षमी के सरूप की स्थापना करते हैं उसके परश्रीफल रखते हैं तो आपके लिए उतना भी बहुत होता है और अगर आपने कलश स्थापना की है और पूरे सोला वरत नहीं किये तो भी कलश स्थापना जो आपने किये कलश की पूजा पूरे 16 दिन अगर आप सुबा और शाम करते हैं और अपने घर में अपने आपको सात्विक रखते हैं अपने आपको सात्विक रखना बहुत ज़रूरी है जो भी पूजा धारन करना है हो सकता है 16 दिन आपके जो परिवार जहन है वो बिना लहसुन के का नियम लिया है इस तरह से करें 16 दिन 16 चीजों का दान किया जाता है 16 चीज़े पूजी जाती है चाहे 16 सिंजगार के सामगरी हो 16 फल हो 16 फूल हो 16 मिठाई हो इनका आपको दान करना होता है एक प्रामनी को भोजन करा के वस और शिंगार की सामगरी देनी होती है बाकी ची पहुँच गईूगाई। से और इस ब्रत के नियम के बात हैं संकल लेकर करिएगा जो भी कारे करें संकल लेने की विदी भी उस वीडियो में बताईगे जिसमें आपको बताई है तो आज आशा करते हैं वीडियो आपके लिए बहुत अपयोगी साबित होगी मिलती है को जबर्दस वीडियो के साथ